हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी बालक? सभी लोग अच्छे हैं? अच्छा, बहुत दिनों से कमेंट्स आ रहे हैं कि सर जो कट ऑफ्स थी, ठीक, जितने भी एवरेज यूनिवर्सिटीज़ थी, चाहे वो जीजीयू हो, सीयूएसबी हो, अन्य यूनिवर्सिटीज़ जो थी, उनकी कट ऑफ्स हाई गई हैं। क्या हो गया भाई, कट ऑफ हाई गया, सारे बच्चे परेशान हैं कि सर क्या मेरा एडमिशन नहीं होगा। तो ज़रा इसी पर हम लोग आज चर्चा करेंगे कि आखिर सारी यूनिवर्सिटी के कट ऑफ हाई क्यों हैं, लो कट ऑफ वाले बच्चों का क्या होगा, जिनके मार्क्स कम थे, जिनके मार्क्स फिफ्टी परसेंट थे, फोर्टी परसेंट थे, चालीस परसेंट था, पचास परसेंट था, उनका एडमिशन नहीं होगा क्या? नहीं होगा, यही सवाल है। इसी पर हम लोग आज चर्चा करते हैं। तो देखो भाई, हुआ क्या कि जितने भी एवरेज यूनिवर्सिटीज़ थी, चाहे वो जीजीयू रही हो, सीयूएसबी रही हो या अन्य यूनिवर्सिटीज़ थी, उन्होंने अपने यहाँ रजिस्ट्रेशन पहले कराया और काउंसलिंग भी पहले कराई। तो जाहिर सी बात है, सारे बच्चे जिन्होंने टॉप रैंक हासिल की है, चाहे वो बहुत अच्छा बच्चा हो, है ना, सबके मन में डर रहता है, तो सभी ने दो तीन यूनिवर्सिटी बुक की थी। ठीक, जिस बच्चे का हाई रैंक था उसने बीएचयू भी भरा था, एयू भी भरा था, जीजीयू भी भरा था, सीयूएसबी भी भरा था, असम, हर जगह भरा था। कम से कम वो चार पांच यूनिवर्सिटी को लेकर चल रहा था। इसी वजह से, क्योंकि हाई कट ऑफ वाले बच्चों ने हर जगह अप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन किया था, क्लेम किया था कि मुझे भी एक सीट वहाँ चाहिए, इस वजह से जो पहली कट ऑफ आई, चाहे वो सीयूएसबी की हो, जीजीयू की हो, अदर यूनिवर्सिटी की हो, जो एवरेज प्लस मानी जाती, ठीक, अच्छी खासी ठीक ठाक, तो उनके कट ऑफ भी हाई चले गए। तो जिनके मार्क्स कम थे, चालीस परसेंट थे, पचास परसेंट थे, वो बच्चे निराश हो गए। ब-, बहुत सारे कमेंट्स आए, व्हाट्सएप पे आए, मैसेज में आए, सर हमारा नहीं होगा क्या? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपका भी होगा। एक बार बीएचयू का एडमिशन हो जाने दीजिए, ठीक, आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो एवरेज प्लस वाली हैं, वहाँ से भी उनके यहाँ एक नोटिस आ जाएगी कि आप लोग भी आ जाइए, ठीक। तो एक हफ्ते में बीएचयू, मतलब एक हफ्ता मुश्किल से कह रहे हैं, चार पाँच दिन में बीएचयू में सीटें फुल हो जाएंगी बीए एलएलबी की, और अदर की सीटें बहुत दस दिन मुश्किल से लगेंगे, तो दस पंद्रह दिन में सीटें यहाँ फुल हो जाएंगी। उसके बाद जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी कट ऑफ धीरे धीरे अपने आप लो होते जाएंगी। जैसे एयू की कट ऑफ्स आएंगी, उसके बाद और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी कट ऑफ धीरे धीरे कम होते होते चालीस परसेंट तक चली जाएंगी, पचास परसेंट, चालीस परसेंट इतने पर रहेंगी, ठीक। तो जितने भी बच्चे इस बात को लेकर बहुत पैनिक हैं कि सर हर जगह की हाई कट ऑफ है, तो इस, उस बात को लेकर पैनिक नहीं हो, थोड़ा सा वेट करें, हाँ, और अलर्ट भी रहेंगे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाके चेक करते रहेंगे। जिन, जिन यूनिवर्सिटी के जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आपने रजिस्ट्रेशन करवाया है, उनके साइट पर जाके चेक करते रहेंगे। इसी दौरान एटलीस्ट 10 से 15 दिन अलर्ट रहेंगे तो आपका एडमिशन हो जाएगा। आप अगर 50-40% लाए हुए हैं मार्क्स, ठीक, तो पैनिक नहीं होना है, थोड़ा सा पेशेंस बनाना है और देखते जाना है, आपका एडमिशन कंफर्म होगा भाई। इसके लिए आप चिंतित ना हो, ठीक। फिलहाल इसके बाद भी अगर कोई डाउट रह जाए बालक तो विदाउट एनी हेजिटेशन उसको आपको comment बॉक्स में लिखना है और उसके सोल्यूशन पर हम लोग बात करेंगे, ठीक। तो स्वस्थ रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, हाँ, रोना नहीं भाई, ठीक है। फिर से आगे कोई इन्फॉर्मेशन मैं लाता रहूँगा जिस पर आपके पेन होंगे, जिसमें लग रहा होगा कि सर इस पर कोई सोल्यूशन बताया जाए, तो उस पर ज़रूर से ज़रूर एक सोल्यूशन वीडियो आपको दी जाएगी, ठीक। Okay, thank you.